क्या आपको भी कतरे आने की प्रॉब्लम है? आप जब भी फ़ोन पर बात करते हैं किसी लड़की से, औरत से, अपनी बीवी से, तो आपके चिपचिपा पानी आने लगता है, कतरे आने लगते हैं और इसकी वजह से लिंग ढीला रहता है, कड़क नहीं रहता, सख्त नहीं रहता। आपकी टाइमिंग बिल्कुल ज़ीरो हो चुकी है, क्योंकि जब भी आपको कतरे आएंगे, चिपचिपा पानी आपका निकलेगा, वो तभी होता है जब आपका वीर्य पतला हो जाए। अगर ऐसी सिचुएशन, ऐसी कंडीशन आपकी है तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा नुस्खा बताएंगे जिसका लगकर इस्तेमाल करने से आपकी ये प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक होगी, आपका वीर्य बनेगा, बढ़ेगा, गाढ़ा होगा, आपके अंदर रुकावट बनेगी और जो दिक्कत आपको हो रही है चिपचिपा पानी निकलने की, कतरे आने की, वो आपकी पूरी तरह से ठीक होगी। इस दवाई को नोट करने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसके लिए आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है, जिसमें पहली चीज़ है मूसली सफ़ेद, ये आपको 50 ग्राम लेनी है। फिर दूसरी चीज़ है साला मिश्री, ये भी आपको 50 ग्राम लेनी है। फिर तीसरी चीज़ है बहुफली, ये भी आपको 50 ग्राम लेनी है। फिर है मिश्री, ये आपको 150 ग्राम लेनी है। ये सभी चीज़ें आपको मार्केट से, पंसार की दुकान से मिल जाएंगी। आप इन सभी चीज़ों को ख़रीद लें, फिर आप इन सभी को अलग-अलग सुखा लें और अलग-अलग इनका बारीक सफ़ूफ तैयार कर लें, यानी चूरन तैयार कर लें। जब आपका चूरन तैयार हो जाएगा तो ये दवाई आपकी बनकर तैयार है। एक डिब्बे के अंदर इन सभी चीज़ों के चूरन को भरकर रख दें। अब आपको इसका इस्तेमाल करना है दिन में 2 बार। इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि सुबह को खाली पेट यानी निहार मुंह इसकी 1 चम्मच खाइए और ऊपर से या तो दूध पी लीजिए ठंडा करके या फिर पानी से आप इसको इस्तेमाल करिए। ऐसे ही शाम को खाना खाने से पहले आप इसकी 1 चम्मच खाइए ताज़ा पानी से, या फिर दूध को गर्म करके उसको ठंडा कर लें और फिर उस दूध को इस्तेमाल करें। इस तरह से आप लगकर इस दवाई को इस्तेमाल करिए। इसका रेगुलर इस्तेमाल करने से ये आपके वीर्य को बनाएगा, बढ़ाएगा, गाढ़ा करेगा, आपके अंदर रुकावट को बनाने का काम करेगा। ये जो धात की दिक्कत आपको हो रही है, चिपचिपा पानी निकलने की प्रॉब्लम आपको हो रही है, पेशाब के कतरों के साथ धात जाती है, चिपचिपा पानी जाता है, किसी से फ़ोन पर बात कर लेते हैं, लिंग से चिपचिपा पानी निकलने लगता है, कतरे निकलने लगते हैं और लिंग के अंदर ढीलेपन जैसी समस्या बनी हुई है, तो ये प्रॉब्लम आपकी ना सिर्फ ठीक हो जाएगी बल्कि जड़ से ख़त्म भी होगी। जब आप इस दवाई का इस्तेमाल करें, कुछ चीज़ों का परहेज करें, जैसे तली हुई चीज़ें होती हैं, खट्टी चीज़ें आपको नहीं खानी है, जैसे अचार, चाउमीन, बर्गर, पिज्ज़ा, डोसा, समोसा, पकौड़ा, इन चीज़ों का आप परहेज करें और गर्म चीज़ें भी आप ना खाएं। जब इस तरह से आप इस दवाई का इस्तेमाल करेंगे तो ये जो प्रॉब्लम आपको हो रही है ये आपकी ना सिर्फ ठीक हो जाएगी बल्कि जड़ से भी खत्म होगी। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।